हेलो दोस्तों, Jio Science में स्वागत है। आप आज हम लोग फिर से पुनः ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन पैंतीस से पैंतीस सवाल का जवाब चुनेंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए बिना देर किए हुए इस क्वेश्चन का जवाब दिया जाए। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें कि ताकि आपके पास ऑब्जेक्टिव का क्वेश्चन उपलब्ध हो सके। पहला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा, फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग पढ़ रहे हैं। पहला क्वेश्चन जो है आपके सामने है। पहला क्वेश्चन वो लिखा हुआ है, optical fibre work on the concept of. Optical fibre जो है किसके कॉन्सेप्ट पर काम करता है? पहला ऑप्शन तो जो आपका है रिफ्रैक्शन, सेकेंड ऑप्शन है बी नंबर डिस्पर्सन, तीसरा है Total Internal Reflection, डी में नन ऑफ these. तो हम लोग पढ़े थे ऑप्टिकल फाइबर जो हो गया, मिराज हो गया, वो T.I.R पर काम करता है, Total Internal Reflection of light. तो राइट इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन जो हम लोग पढ़ेंगे सेकेंड नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है, सेकेंड नंबर क्वेश्चन पढ़ाया जाए, सेकेंड नंबर तो हम लोग पढ़ेंगे the minimum angle of deviation by a thin prism. कह रहा है minimum angle of deviation three thin prism का क्या होता है। तो हम लोग मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन का फार्मूला हम लोग पढ़े थे थिन Prism के लिए, डेल्टा बराबर ध्यान दीजिएगा mu minus one into A. यदि म्यू नहीं दिया हुआ है तो यहाँ पर N minus one into A भी रहेगा तो दिक्कत नहीं है, क्योंकि Refractive Index का फार्मूला म्यू भी होता है, सिंबल होता है, एन भी होता है। तो ऑप्शन ढूंढिए कहाँ पर है। तो हम लोग का ऑप्शन जो है पहला है वो दिया हुआ है one minus A into mu, ये तो ऑप्शन गलत है, mu minus one into A, ये ऑप्शन सही, ऑप्शन नंबर क्या होगा तो राइट आंसर बी होगा। अगला हम लोग क्वेश्चन पढ़ेंगे, ध्यान दीजिएगा, the image formed on the retina of eyes. Third number question जो हम लोग पढ़ने वाले क्वेश्चन है, लिखा हुआ है the image formed on retina by eyes. Image formed eyes retina पर कैसा प्रतिबिंब बनता है आँख के द्वारा, तो हम लोग पढ़ चुके हैं रियल और इन्वर्टेड बनता है, तो राइट आंसर जो होगा बी होगा। अगला क्वेश्चन जो है चौथा नंबर, ध्यान दीजिएगा, चौथा नंबर क्वेश्चन हम लोग पढ़ने वाले हैं। कह रहा है the power of focal length, the power of focal length Of concave the power of a concave lens of focal length दस सेंटीमीटर। थोड़ा ध्यान दीजिए, Power of lens, पावर का फार्मूला क्या होता है, तो वन बटा एफ होता है। हम लोग को पता है convex lens कहने का मतलब हुआ उसका फोकल लेंथ पॉजिटिव होता है, तो पॉजिटिव दस सेंटीमीटर रखेंगे, सेंटीमीटर को मीटर में चेंज करेंगे तो सौ सौ गुना क्या आता है, तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो गया, तो बचा क्या ten D. Ten D plus में आएगा क्योंकि इसका फोकल लेंथ क्या होता है प्लस में होता है, तो प्लस रखेंगे तो प्लस टेन डी डायोप्टर आएगा। डायोप्टर क्या है, तो लेंस की क्षमता का एस आई मात्रक है, Power of lens का एस यूनिट है। तो हम लोग आंसर मारेंगे राइट आंसर टेन मीटर होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है पाँचवा नंबर क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। पाँचवा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, the energy of a photon of wavelength lambda is. जब वेवलेंथ दिया हुआ रहेगा तो एनर्जी ऑफ फोटोन क्या होता है, तो एनर्जी वाला फार्मूला हम लोग पढ़ चुके हैं, ई बराबर क्या होता है तो एच सी बाई लेमडा हम लोग पढ़ चुके हैं। जब वेवलेंथ दिया हुआ रहेगा तो एच सी बाई लेमडा कहाँ है, पहला ऑप्शन जो है एच लेमडा बाई सी लिखा हुआ है, दूसरा ऑप्शन जो दिया हुआ है एच लेमडा सी दिया हुआ है, तीसरा ऑप्शन जो है राइट लिखा हुआ है option number C H C by lambda है। अगला क्वेश्चन जो है छठा नंबर क्वेश्चन, ध्यान दीजिएगा। छठा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, अब तो पढ़ते चलिए। The capacitance of a parallel plate capacitor by the introduction introduction of introduction of a dielectric between the plate, dielectric between the plate. जब दो प्लेटों के बीच में कोई डायलेक्ट्रिक डालेंगे, डायलेक्ट्रिक क्वेश्चन फुल्ली रूप से इंट्रोड्यूस है, ठीक है, तो यहाँ पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, यहाँ नेगेटिव होता है। तो हम लोग को पता है कि कैपेसिटेंस बराबर क्या होता है, epsilon naught A by D होता है। जब विदाउट डायलेक्ट्रिक होता है, डायलेक्ट्रिक जब डाला हुआ होता है तो K into epsilon naught A by D होता है। इसका मतलब कैपेसिटी हमेशा इंक्रीज करता है, तो इंक्रीजिंग होगा, इंक्रीजेज। ऑप्शन नंबर जो जो छः का क्वेश्चन होगा वो राइट आंसर क्या होगा, तो राइट आंसर होगा आपका क्वेश्चन नंबर छः का राइट आंसर होगा option number A. Option number क्या होगा, ए, ऑप्शन नंबर ए होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग पढ़ रहे हैं सातवां नंबर क्वेश्चन। सातवां नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, the radius of a curvature of plane mirror. Plane mirror का रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ बी छूटा हुआ है, ध्यान दीजिएगा यहाँ बी जो है वो छूटा छूटा हुआ है, ये आंसर क्या होगा, जीरो होगा। रेडियस ऑफ कर्वेचर जो होता है प्लेन मिरर क्या होता है, जीरो होता है। अगला हम लोग क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं क्वेश्चन नंबर आठ जो है लिखा हुआ image form by a concave spherical mirror. बताइए कॉनकेव, कॉनकेव का मतलब हुआ, कॉनकेव कहने का मतलब हुआ अवतल दर्पण। यहाँ ध्यान दीजिएगा हिंदी में भी बता रहे हैं अवतल दर्पण, कॉनकेव कहने का मतलब। और अवतल दर्पण के द्वारा इमेज जो होता है वो हमेशा रियल और इन्वर्टेड प्राप्त होता है, इन्वर्टेड, ध्यान दीजिएगा इन्वर्टेड। तो इन्वर्टेड और रियल देखिए दोनों में से ऑप्शन दिया हुआ यहाँ पर है। तो हम लोग इमेज पूछ रहा है, इमेज फॉर्म, तो इमेज क्या होगा, तो यहाँ पर रियल होगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। अगला कर रहा है in the photo electric effect the maximum kinetic energy, kinetic energy, maximum kinetic energy होगा, kinetic energy of emitting electron depend. इसका मतलब जो मेटल सरफेस से हम लोग का इलेक्ट्रॉन निकलता है मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी, उसको हम लोग कहते हैं work function, option number A होगा। फिर कह रहा है question power of electric circuit, electric circuit में पावर क्या होता है, तो हम लोग पी बराबर फार्मूला पढ़े हुए हैं, क्या होता है डब्ल्यू बटा टी होता है, पी बराबर फार्मूला पढ़े हुए हैं, वी आई होता है, पी बराबर फार्मूला पढ़े हुए हैं, वी स्क्वायर बटा आर होता है, पी बराबर फार्मूला पढ़ चुके हैं, आई स्क्वायर बटा आई स्क्वायर इंटू आर होता है। देखिए ऑप्शन इसमें क्या क्या दिया हुआ, क्या क्या नहीं दिया हुआ। पहला जो दस नंबर क्वेश्चन है, ध्यान दिया, भी दस नंबर जो क्वेश्चन लिखा हुआ है भी इंटू आर लिखा हुआ, वी स्क्वायर बटा आर, राइट आंसर यही होगा, ऑप्शन नंबर क्या होगा बी। अगला करा एम्पियर have is unit, ampere कितना किसका यूनिट होता है, तो हम लोग जानते हैं इलेक्ट्रिक करंट का, इलेक्ट्रिक करंट जो फंडामेंटल क्वांटिटी है, ऑप्शन नंबर क्या होगा C. Magnification is the ratio of, हम लोग लीनियर मैग्निफिकेशन का परिभाषा जानते हैं, एम बराबर क्या होता है एच टू बटा एच वन होता है, इसको बोलते हैं हाइट ऑफ इमेज बटा हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। देखिए कहाँ दिया हुआ ऑप्शन है, पहला दिया focal length to the image distance, ये गलत है, image distance to the object distance focus लिखा हुआ है, the image, image height to the object height, right answer क्या होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने पूछा जा रहा है, बाई कॉन्केव लेंस इतना दिया हुआ, Refractive index has a radius of curvature each बीस सेंटीमीटर, रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया हुआ तो फोकल लेंथ जाहिर सी बात है दस सेंटीमीटर होगा। तो एक प्लस लेंगे एक माइनस लेंगे क्योंकि दोनों होता है, तो म्यू बराबर फार्मूला लगाएंगे हम लोग, ध्यान दीजिएगा हम लोग पढ़ चुके हैं वन बटा ए बराबर Refractive Index दिया हुआ रहता है म्यू माइनस वन, फिर लिखा हुआ वन बटा आर वन माइनस वन बटा are to, ध्यान दीजिएगा रखेंगे तो one point five minus one, इसका रखेंगे वन बटा क्या होगा आर वन, तो यहाँ दस सेंटीमीटर होगा, दस सेंटीमीटर होगा। उसके बाद क्या होगा माइनस माइनस प्लस होगा, वन बटा दस सेंटीमीटर होगा, वन बटा दस सेंटीमीटर। जब हल करेंगे तो जीरो पॉइंट फाइव बटा हो जाएगा वन बटा दस, दस इसको सोल्यूशन करेंगे तो आएगा सौ से गुना करेंगे सेंटीमीटर में है तो दस दहा को कितना दस मरतबे कट जाएगा, फिर पाँच डायोप्टर आएगा पाँच, ध्यान दीजिएगा तो वन बटा ए बराबर कितना डायोप्टर आ गया पाँच डायोप्टर, तो राइट आंसर क्या होगा तो ए ऑप्शन होगा, ध्यान देने वाली बात है। अगला क्वेश्चन जो है, अगला क्वेश्चन जो है चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है पढ़िए पहले, क्वेश्चन चौदह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ए करेंट ऑफ ए दस एम्पियर फॉलो या फ्लो, ऐसे यहाँ फ्लो लिखा गया F L O W flow, यहाँ पर जो फ्लो लिखा गया इन ए वायर फॉर दस, दस second if the potential difference across the पंद्रह वोल्ट, वर्क डन निकालना है। वर्क डन वाला फार्मूला क्या होता है ध्यान दीजिए पहले, वर्क डन बराबर वाई बराबर होता है आई स्क्वायर आर टी, तो हमको तो आर मालूम नहीं है तो भी बराबर क्या होता है I R होता है। भी का वैल्यू कितना दिया हुआ है पंद्रह दिया हुआ है, आई का वैल्यू कितना दिया हुआ है तो आई का वैल्यू दस एम्पियर दिया हुआ है, तो आर का वैल्यू निकल जाएगा, आर का वैल्यू निकल जाएगा पंद्रह बटा दस, पंद्रह बटा दस निकल गया, लगा दीजिए फार्मूला फिर से, डब्लू बराबर होता है आई स्क्वायर, तो आई का वैल्यू कितना है दस, दस दस को कितना हो जाएगा सौ, आर कितना दिया हुआ था पंद्रह बटा दस और टाइम दिया हुआ कितना तो दस सेकेंड दिया हुआ, दस दस कैंसिल हो गया, गुना करेंगे तो आएगा पंद्रह सौ जूल। राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, जो हम लोग ऑप्शन नंबर सी की ओर मारते हैं ऑप्शन। अगला क्वेश्चन जो आपके सामने है पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कहता है ध्यान दीजिएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो है लिखा हुआ है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन का जवाब क्या होगा तो लिखा हुआ unit of a surface charge density, unit of a surface charge density. तो हम लोग जानते हैं सरफेस चार्ज डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, चार्ज बटा एरिया, इसका मतलब कुलाम बटा मीटर प्रति सेकेंड मीटर, कुलाम प्रति मीटर स्क्वायर होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा तो सी ए होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा ए होगा, unit of a surface charge density. अगला क्वेश्चन जानते हैं हम लोग, पढ़ते हैं। लिखा हुआ क्वेश्चन सोलह नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ electric electric potential due to a small electric dipole at at along at along, यहाँ ध्यान दीजिएगा एलोंग होगा, एलोंग का मतलब उसके ओर, along distance R from the concave from the con covers, यहाँ होगा कवर्स होगा of a dipole is directly proportional. तो ध्यान दीजिएगा हम लोग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का फॉर्मूला पढ़ चुके हैं एक्सियल लाइन पर, तो होता था के पी बटा आर क्यू, के पी के पी बटा R square, sorry R square होता था। ध्यान दीजिएगा आर स्क्वायर कहने का मतलब हुआ, परंतु एक इलेक्ट्रिक फील्ड बराबर ई पोटेंशियल बराबर हो गया, ध्यान दीजिएगा ई पोटेंशियल बराबर हो गया, पी ई बराबर हो गया, और इलेक्ट्रिक बराबर होता था टू के पी बटा क्या होता था आर क्यू होता था। तो यहाँ पर पोटेंशियल के बारे में पूछा जा रहा था, पोटेंशियल क्या होती है, पोटेंशियल जो होती है वो inversely proportional to R square होता है। तो राइट आंसर क्या होगा, वन बटा आर स्क्वायर होगा। तो ऑप्शन नंबर हम लोग मारेंगे क्या चीज़, सी। अगला क्वेश्चन जो है, if the electric field be E and drift velocity be V D, the electron mobility क्या होगा। इलेक्ट्रॉन मोबिलिटी बराबर फार्मूला हम लोग पढ़ चुके हैं, वी बराबर एम ई बराबर वी डी बटा क्या होता है ई। देखिए वी डी बटा ई कहाँ दिया हुआ, ऑप्शन नंबर बी दिया हुआ है। तो राइट आंसर जो होगा क्वेश्चन नंबर सत्रह का जो होगा वो बी होगा। अगला जो कह रहा है क्वेश्चन कह रहा on increasing temperature of metal, metal का जितना टेम्परेचर बढ़ाएंगे हम लोग उतना ही रेजिस्टेंस क्या होता है बढ़ता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा ए होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ध्यान दीजिएगा, which of the following is not unit of ampere. अभी जस्ट बताया फार्मूला कि हम लोग का पी बराबर क्या होता है डब्ल्यू बाई टी होता है, इसका मतलब वाट भी होता है, इसका ऐसा ही मात्रा है। पी बराबर क्या होता है तो इसका ऐसा ही मात्रा है एम्पियर और वोल्ट भी होता है। पी बराबर का ऐसा ही मात्रा होता है, पावर का होता है ampere square minus R square, इसका मतलब ओम का स्क्वायर भी होता है। तो देखिए ए ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन सही है, डी ऑप्शन सही है, तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो ऑलरेडी गलत है।
S I unit of resistance, S I unit of resistance, resistance का एस आई यूनिट क्या होता है, ओम होता है। ओम का सिंबल इस प्रकार से भी होता है, ध्यान दीजिएगा, ये इस प्रकार से भी साइन दिया हुआ रहेगा, तो हम लोग ओम ही पढ़ेंगे इसको। अगला क्वेश्चन जो है ध्यान दीजिएगा, dimension formula of resistance, resistance वाला फार्मूला क्या होता है, भी बराबर होता है आई बर, आर बराबर होता है भी बटा आई। भी का जो आ, क्या बोलते हैं हम लोग डायमेंशन फार्मूला निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा छोटे छोटे पॉइंटों को ध्यान देना पड़ेगा। भी बटा क्या हुआ आई, तो हम लोग भी का डायमेंशन निकालेंगे, डब्लू बटा क्या होता है क्यू बटा आई हो गया, तो क्यू इससे गुना हो जाएगा, तो आ गया यहाँ पर डब्लू बटा हो जाएगा आई टी इंटू आई। थोड़ा ध्यान दीजिएगा, सोल्यूशन और कर रहे हैं हम लोग। तो ये फार्मूला क्या लाया, क्या लाया, फार्मूला लाया रेजिस्टेंस बराबर तो डब्लू बटा आई स्क्वायर इंटू टी। हम लोग डब्लू का जान चुके हैं A L square, L square और टी के पावर टू होता है, टी के पावर क्या होता है टू होता है, माइनस टू होता है, सॉरी माइनस टू होता है। ऊपर ले जाएंगे टी को तो माइनस थ्री हो जाएगा यहाँ पर और आई स्क्वायर हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा आई स्क्वायर माइनस में। तो देखिए कहाँ पर लग रहा है, ऑप्शन नंबर क्या है, जो ए है वो राइट आंसर है। तो इसका रेजिस्टेंस का डायमेंशन फार्मूला जो होगा वो ए होगा, डायमेंशन फार्मूला क्या होगा ए होगा, ध्यान दीजिएगा डायमेंशन फार्मूला क्या होगा ए, ए होगा डायमेंशन फार्मूला, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। फिर से टिकट किया जा रहा है क्या इसका डायमेंशन फार्मूला क्या होगा, तो ए होगा। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर बाईस चला जाए, एक किलो वाट आवर कितने बड़ा होता है, एक किलो वाट आवर जो होती है वो three point three point six दस के पावर सिक्स जूल, सिक्स जूल और नहीं तो थ्री पॉइंट इतना मेगा जूल। तो ऑप्शन नंबर बी जो है और सी जो है राइट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर डी देखा जाए तो डी और सी लिखा हुआ है ऑप्शन नंबर डी। फिर पावर ऑफ इलेक्ट्रिक सर्किट फिर आ गया, देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है राइट आंसर लिखा हुआ है, ध्यान दीजिएगा। Power of electric circuit power क्या होता है, we square बटा आर होता है। देखिए दो दो क्वेश्चन पूछा हुआ यहाँ पर है, हम लोग पिछले क्लास में भी पढ़े थे ये एक फार्मूला को। टेस्ला किसका ऐसा ही मात्रक होता है, टेस्ला किसका ऐसा मात्रक होता है, ध्यान दीजिएगा मैग्नेटिक फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक होता है। मैग्नेटिक फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, जिसको हम लोग टकला के नाम से जानते हैं, टकला के नाम से जानते हैं। टेस्ला किसका ऐसा ही मात्रक होता है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स का होता है, ध्यान दीजिएगा। मैग्नेटिक फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक क्या होती है, तो मैग्नेटिक फ्लक्स का ऐसा ही मात्रक होता है टेस्ला, क्या होती है, तो टेस्ला, ऑप्शन नंबर बी होगा। Electromagnetic wave can be, light भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, एक्सरे भी है, इंफ्रारेड भी है, तो ऑल होगा आंसर यहाँ पर। अगला क्वेश्चन पूछा हुआ है कि mathematical from the Biot Savart law, Biot Savart law का फॉर्मूला होता है डी बी बराबर, ध्यान दीजिएगा इसका होता है म्यू नॉट बटा four pi, four pi I D L, I D L, I D L into R cross बटा होता है आर क्यू, ध्यान दीजिएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए होगा, ए होगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन का। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन के पीछे चला जाए, for the short sightedness eyes Spectacle lens use to short sightedness कौन सा लेंस के द्वारा यूज किया, दूर किया जाता है? तो हम लोग पढ़ चुके हैं शॉर्ट साइटनेस होता है वो कॉनकेव लेंस के द्वारा किया जाता है। The focal length of concave lens क्या होता है? convex lens का फोकल लेंथ क्या होता है? द फोकल लेंथ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पढ़ा जा रहा है। अट्ठाईस number question, the focal length of convex lens, focal length जो होता है convex lens का क्या होता है? ऑल पॉजिटिव होता है, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नंबर बी होगा। Presbyo for presbyopia lens use, presbyopia lens किस, Presbyopia lens, Presbyopia जो है वो कि, किस लेंस के द्वारा यूज किया जाता है, कौन से लेंस के द्वारा दूर किया जाता है? तो साइलेंड्रिकल लेंस के द्वारा। सो ध्यान दीजिएगा साइलेंड्रिकल लेंस गलत है, इसका आंसर जो होगा बाईफोकल लेंस होगा, बाईफोकल लेंस होगा, ऑप्शन नंबर ए होगा। क्वेश्चन नंबर तीस की ओर चलते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर तीस क्या कहता है, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा। करा डिवाइस किसका ऐसा यूनिट है? डिवाइस होती है वो पोटें, वो डिवाइस होता है इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट का सीजीएस यूनिट होता है, इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट का सीजीएस यूनिट। अगला क्वेश्चन जो है ध्यान देने वाली बात है, करा a dielectric a dielectric a dielectric is placed between the two plate a parallel capacitance, parallel parallel capacitor the value of capacitance. हम लोग को पता है कि दो प्लेट के बीच में कोई डायलेक्ट्रिक डालेंगे तो हमेशा कैपेसिटेंस क्या होता है, कैपेसिटेंस की बढ़ती है, तो कैपेसिटेंस इंक्रीज करेगा, ऑप्शन नंबर क्या होगा यहाँ पर ए होगा। अगला क्वेश्चन चलते हैं, बाइनरी को डेसिमल में चेंज करना है, बाइनरी नंबर को डेसिमल नंबर में चेंज करना है, ध्यान दीजिएगा। बाइनरी ऑफ डेसिमल नंबर पच्चीस जो है वो क्या चीज़ में लिखा हुआ है, वो डेसिमल नंबर में लिखा हुआ है, इसको बाइनरी नंबर में कन्वर्ट करना। बाइनरी नंबर कन्वर्ट करने का तरीका बहुत आसान है। पच्चीस को क्या करिए, आराम से भागा लगाइए, आराम से, ठीक है। यहाँ से दो से लगाया तो क्या मरतबे कटेगा, बारह मरतबे कट गया, बचा कितना, बारह दूना चौबीस, एक शेष पर बच गया, एक लिख दिया यहाँ पर। फिर दो से लगाएंगे, दो छः कितना होगा, बारह होगा, शेषफल नहीं बचा बरी यहाँ जीरो हो गया। ध्यान दीजिए बहुत आसान तरीका है। फिर दो से लगाएंगे तो कितना होगा, दो तिहाई छः कट गया, अब इस शेषफल फिर नहीं बचा तो जीरो बच गया। फिर दो से लगाएंगे तो दो एकम दो होगा, यहाँ शेषफल कितना बच गया और ये एक बच गया। तो बाइनरी नंबर लिखाएगा कैसे, नीचे से चलना स्टार्ट करेंगे, नीचे से चलना स्टार्ट करेंगे, one one zero zero one, और बाइनरी नंबर का बेस कितना होता है, दो होता है। बाइनरी नंबर का बेस कितना होता है, दो होता है। इसका मतलब हुआ double one double zero one, double one double zero one, double one double zero one. देखिए डबल वन यहाँ पर है ऑप्शन नंबर सी में, ऑप्शन नंबर क्या चाहिए में, सी में double one double zero one. अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर जो तीस है, नहीं तैंतीस क्वेश्चन नंबर जो है, which of the following correct fundamental quantity. Fundamental quantity जो होती है वो कौन कौन होता है, पहला होता है एंड गेट, दूसरा होता है नॉर गेट यानी और गेट, और तीसरा जो होता है नॉट गेट होता है। ये जो है फंडामेंटल क्वांटिटी है, इसी को बोला जाता है बेसिक क्वांटिटी। ध्यान दीजिएगा बेसिक क्वांटिटी जो लॉजिक गेट में हम लोग पढ़ते हैं बेसिक क्वांटिटी होता है। तो ऑप्शन नंबर जो होगा फंडामेंटल गेट कौन कौन है, तो एंड गेट, और गेट और नॉट गेट. अगला क्वेश्चन जो है ध्यान दीजिएगा, बुलियन Expression of NOR gate. ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर लिखा हुआ है नॉर गेट, नॉर, यहाँ पर दो दो गेट है, एक नॉट गेट भी है और गेट है। और गेट का सिंबल क्या होता है, ध्यान दीजिएगा, और गेट का सिंबल इस प्रकार से होता है। और गेट का सिंबल इस प्रकार से होता है, इस प्रकार से। इसको इरेज करते हैं, थोड़ा सा अच्छे से बनाते हैं, थोड़ा सा बहुत। नॉर गेट का सिंबल क्या होगा ये जानते हैं हम लोग, इस प्रकार से होता है नॉर गेट का। पहले तो हम लोग और गेट का सिंबल बनाते हैं, नॉर लिखते हैं, तो और गेट का सिंबल जो होगा इस प्रकार से होता है, इस प्रकार से होता है। ये हो गया दोनों गेट का नॉट गेट. इसका मतलब हुआ क्या, हम लोग और गेट के लिए फार्मूला पढ़ चुके हैं, बुलियन अलजेब्रा, ए इंटू बी होता है, ए इंटू बी होता है। अब इसके ऊपर क्या लगाएंगे, रेकरिंग लगा देंगे, डैश लगा देंगे, ऊपर लाइन खींच देंगे तो हो जाएगा क्या चीज़ का, नॉर गेट का। तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए होगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए होगा। राइट आंसर चौबीस का हो गया ऑप्शन नंबर क्या, ए। अगला क्वेश्चन है truth table show in figure. Truth table बनाना है, शो इन फिगर, फिगर का ट्रूथ टेबल। ध्यान दीजिएगा, नॉर गेट का सिंबल क्या होता है, थोड़ा समझते हैं पहले। पहला बात तो एक दिया हुआ और गेट, और गेट का वाई बराबर होता है A into B, A into B, ध्यान दीजिएगा। फिर लिखा हुआ है नैंड गेट, नैंड गेट का क्या होता है, तो वाई बराबर होता है ए प्लस बी होता है। तो ध्यान देने वाली बात है, नॉट गेट है, नॉट गेट में दो ही, एक वो सिंगल होता है, एक, एक सिंगल इनपुट और दूसरा क्या होता है, सिंगल आउटपुट होता है। तो यही दोनों में से क्या होंगे, ऑप्शन होंगे। पहला बात यहाँ ध्यान दीजिएगा, जीरो और जीरो गुना करेंगे, जीरो और जीरो में गुना करेंगे तो जीरो तो होगा, जीरो और वन में गुना करेंगे, जीरो और वन में गुना करेंगे तो वैल्यू जीरो आना चाहिए, बाकी आ रहा है कितना, वन आ रहा है, आ रहा है वन, ध्यान दीजिएगा वन भी आ रहा है। तो यहाँ पर कौन सा गेट होगा, पहला बात यहाँ पर क्या आ रहा है, वन आ रहा है, ठीक है, जीरो और वन, यहाँ वन आ रहा है। अगला देखिए, यदि जोड़ते हैं जीरो और वन में जोड़ते हैं तो वन आ रहा है, ये भी सही है, परंतु नीचे वाला ऑप्शन देखा जाए तो वन और वन और, ध्यान दीजिएगा, वन और वन, जीरो और वन लिखा हुआ, जीरो और वन, जीरो और वन को जोड़ेंगे तो वन आ रहा था, परंतु लिखा हुआ कितना है, तो जीरो लिखा हुआ है। इसमें किसी गेट का भी बुलियन अलजेब्रा नहीं है, तो हम लोग ऑप्शन मारेंगे नन ऑफ these. तो पैंतीस में पैंतीस आप लोग को जवाब मिलाइएगा, कितना लोगों को सही जाता है। यदि आप लोग पैंतीस से पैंतीस मारते हैं तो आपका तैयारी जो है वो बहुत बढ़िया है, अच्छे लेवल से जा रहा है। आप लोग थ्योरी का अच्छा से कंप्लीट कीजिए। यदि आपका थोड़ा बहुत भी मिसप्रिंटेड होता है तो उस पॉइंट को पढ़िए जहाँ से आपका मिसप्रिंटेड जा रहा है, उसके बाद आपका तैयारी पूर्ण रूप से हो जाएगा। तो आने वाला टाइम में अभी और वीडियो आपके सामने ऑब्जेक्टिव प्रश्न का जाएगा, आप लोग मारते रहिए, अपना अभ्यास को बनाते रहिए कि आने वाला टाइम में आपका जो, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा वो हंड्रेड परसेंट हम सॉल्यूशन कर पाएँ। जहाँ पर आप लोग कोई परेशानी होगा तो आप लोग चैटिंग बॉक्स में लिखकर बोल सकते हैं कि ये वीडियो का प्रश्न का दिक्कत आ रहा है, तो वहाँ पर आप लोग को सामने वीडियो को अपलोड कर दिया जाएगा। तो इस चैनल पर बने रहने के लिए आपका समय शुभ हो। जय हिंद।